हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें studyiq ias Hindi.
आ रही है सभी को आवाज? ध्रुव, मनीष, राजन, उमा, आवाज आ रही हो तो बताइए जल्दी से। बहुत बहुत स्वागत है आपका studyiq ias Hindi में। चलिए जल्दी से बताइए, आवाज आ रही है? चलिए ठीक है, आइए आज का इशू क्या है, UPSC की तैयारी शुरू करने का सही तरीका क्या हो, इसी पर हमें चर्चा करनी है। और आज मैं थोड़ा और टाइम पर आया हूं, इस टाइम पर आप लोग अमूमन मिलते नहीं हैं, मैं नहीं मिलता आप लोगों से, 10 बजे मिलते हैं, लेकिन आज मैंने सोचा कि 7 बजे भी आपसे मुलाकात करें, फिर 8 बजे पॉलिटी है ही, तो उस हिसाब से मुलाकात हो जाए। Sanjeev good evening, Vadan Singh good evening, Sanju Kumari, Shailendra, सबको good evening. Amrit Upadhyay 007 Insta पर मेरा पता है और अमृत उपाध्याय 007 पता है मेरा टेलीग्राम पर, आप चाहें तो मुझसे यहाँ पर जुड़ सकते हैं। और यहाँ मैं पीडीएफ वगैरह टेलीग्राम पर दिया करता हूँ या फिर इंफॉर्मेशंस दिया करता हूँ। साथ ही अमृत उपाध्याय 007 जो इंस्टा है उस पर मैं मैप इन शॉर्ट का रिवीजन भी चल रहा है और कुछ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करवाता हूँ मैं वहाँ, तो वहाँ भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। अब एक अहम सवाल तैयारी शुरू करने से पहले कि UPSC की तैयारी कब से शुरू करनी चाहिए? ठीक, कब से शुरू करनी चाहिए? जब आप इस एग्जाम को समझ लेंगे और इसकी प्रक्रिया से पूरी तरह से अवेयर हो जाएंगे तब से आपकी तैयारी शुरू हो जाएगी। इसका मतलब है कि एक महत्वपूर्ण पड़ाव यह है, कई लोग बिना एग्जाम का नेचर समझे हुए इस एग्जाम की तैयारी में एंटर करते हैं, जो कि गलत स्ट्रेटजी है। हमेशा आप इस एग्जाम को लेकर एक बात हमेशा याद रखिए कि पहले आपको इस एग्जाम के नेचर को समझना होगा। अगर आप इस एग्जाम की प्रकृति को नहीं समझते हैं तो जैसे समुद्र के पास जब आप जाएंगे तो जो बीच वाला एरिया है, बीच वाला मतलब मिडिल वाला नहीं, बीच जो समुद्री बीच है, समुद्र का किनारा है, वहां जब आप खड़े रहेंगे तो सारे लोग वहीं पर दिखेंगे आपको पानी में खेलते हुए। इसका मतलब ये नहीं है कि सारे लोग तैराक हैं। जब हम उससे अंदर जाएंगे, समुद्र में भीतर जाएंगे, तो तैराकी की स्किल का पता वहां चलेगा। लेकिन आप अंदर जाने के बाद ये नहीं कह सकते अगर डूबने लगे कि मुझे इसका अंदाजा ही नहीं था कि इतना डूबने डूबने वाली जगह है या जान जा सकती है।
इसका अंदाजा आपको कब लेना होगा? जान देकर अंदाजा नहीं लेना है, जान जाने से पहले अंदाजा लेना होगा ना कि जाने लायक है कि नहीं। यानी जब आप बीच पर खड़े हैं उसी समय आपको अंदाजा लेना होगा कि आपके जाने लायक ये जगह है या नहीं। बात समझ में आ रही है? तो अवेयरनेस इस बात की जरूरी है कि ये एग्जाम क्या चीज है, इसकी पूरी प्रक्रिया क्या है, और आप बीच पर जिस आनंद से देख रहे हैं खेलते हुए लोगों को, ये सारे लोग एंटर करने को तो तैयार हैं, लेकिन अगर इस पूरे एग्जाम की गंभीरता से वाकिफ नहीं है तो डूबने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाएंगे। इसलिए पहले से थोड़ा अवेयरनेस चाहिए। ये अवेयरनेस का तरीका क्या होगा? जैसे यूट्यूब चैनल पर अभी हम जो काम कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, उसी से आपको अवेयर कराने की अलग-अलग एपिसोड्स में कोशिश कर रहे हैं, अलग-अलग वीडियोस में अलग-अलग एंगल से आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई इसमें क्या-क्या चीजें आपको पहले से प्रैक्टिस करनी चाहिए या थोड़ा सा जानना चाहिए कि ऐसी गलती ना करें कि ब्लाइंड होकर आगे बढ़ जाएं। ठीक है। दूसरा, UPSC की तैयारी शुरू कैसे करें? किसी भी आप एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उस एग्जाम का सिलेबस आपका पहला टारगेट होना चाहिए। जब भी आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करिएगा, आपका पहला दिमाग में आना चाहिए कि पढ़ना क्या है, यही तो टारगेट है। और पढ़ना क्या है ये कौन बताएगा? सिलेबस बताएगा। तो हमेशा आपको चाहिए कि सिलेबस को डाउनलोड कीजिए, उसको ठीक से देखिए। अगर पॉलिटी पढ़ना है तो पॉलिटी के भीतर सिलेबस क्या-क्या कहता है इसको देखिए। हिस्ट्री पढ़ना है तो हिस्ट्री के भीतर सिलेबस में क्या-क्या ब्रेकअप दिया हुआ है इसको देखिए। तो सिलेबस की पूरी जानकारी के साथ आप तैयारी को शुरू करेंगे। और पिछले वर्षों के पेपर, दो चीजें ऐसी हैं जो इस अवेयरनेस के लिए, इस एग्जाम के बारे में जानकारी के लिए और इस प्रक्रिया के बारे में जानकारी के लिए सबसे ज्यादा सहायक अगर कोई है तो वो दो चीजें हैं, एक तो सिलेबस और दूसरा पीवाईक्यूज। तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है, UPSC की तैयारी कब से शुरू करनी चाहिए? जब आप इस एग्जाम और उसकी प्रक्रिया को पूरी तरह से जान जाएं, उसके बाद तैयारी शुरू कीजिए। ऐसा नहीं कि एक साल इसी में लगा दीजिएगा एग्जाम और प्रक्रिया को जानने में, ये 10-15 दिन के रिसर्च का काम है। अलग-अलग एक्सपर्ट्स के वीडियो देख लिए या फिर अलग-अलग जगहों से कुछ चीजें देख ली, उसके बाद एक असेसमेंट हो सकता है। और तैयारी कैसे शुरू करें, तैयारी शुरू करने का सही तरीका क्या है? एग्जाम को जानने के लिए सिलेबस को जानिए कि सिलेबस क्या कहता है, और पीवाईक्यूज के जरिए उस डेप्थ का पता लगाइए कि अगर बीच से आप आगे बढ़ेंगे तो बीच के किनारे से समुद्र में अंदर जाते हुए आप तैर पाएंगे या डूब जाएंगे। ठीक है, बात स्पष्ट है? चलिए आगे बढ़ जाएं। सवाल है कि सही तरीका क्या हो सकता है तैयारी शुरू करने का। भाई तैयारी को शुरू करने या दिशा देने के लिए एक विद्यार्थी के रूप में इसके कई फेजेस हो सकते हैं। फेज मतलब कई चरण में आपको तैयारी करनी हो सकती है। कुछ विद्यार्थी स्कूल के दौरान ही तैयारी शुरू कर देते हैं, ठीक है, निर्णय ले लेते हैं, तैयारी शुरू ना भी करें। आप बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स देखेंगे कि तैयारी ठीक है शुरू नहीं किया, लेकिन नाइन्थ क्लास में ही उसने एक सपना देखा, उसका एक विजन है कि मुझे आईएएस अधिकारी या फिर कोई पुलिस अधिकारी बनना है, ठीक है। तो एक दूरदर्शिता, <clears throat> दूरदर्शी जो निर्णय है वो बचपन में ही ले लिया गया है। नाइन्थ क्लास टेंथ क्लास में ही एक सपना देख लिया गया है, विजन है, और निर्णय भी मन ही मन ले लिया गया है, तो स्कूलिंग के दौरान ही निर्णय हो गया। इसीलिए कह रहे हैं कि एक विद्यार्थी के रूप में अलग अलग इसके कई फेज हो सकते हैं। जैसे कुछ लोग कॉलेज के साथ या कॉलेज के बाद इसकी शुरुआत करते हैं, कुछ जॉब के साथ या जॉब के बाद करते हैं। तीनों ही स्तर अलग अलग हैं और उसमें आपकी समझ और मेहनत का स्तर भी अलग अलग होगा। अगर आप स्कूल से तैयारी करते हैं या स्कूल में आपने डिसाइड किया है, तो आप देखिए कि अगर कोई व्यक्ति ट्वेल्थ में है या टेंथ में ही है और उसने सोच लिया है कि वो तैयारी करने वाला है, अगर वो अभी कुछ भी ना करे और एनसीईआरटी पर जो पढ़ रहा है उसकी समझ को अच्छे से डेवलप करते हुए थोड़ा सा करंट अफेयर्स पर ध्यान रखे और राइटिंग स्किल को ध्यान रखे, तो निश्चित तौर पर वो अपनी 21 साल की उम्र आते आते तक, यानी आईएएस के फॉर्म को भरने के लिए जब वो एलिजिबल होगा व्यक्ति, उस समय तक उसके पास इस एग्जाम के लिए अच्छी खासी एलिजिबिलिटी हो गई होगी। एलिजिबिलिटी मतलब वो नहीं कि 21 साल उम्र हो गई, एलिजिबिलिटी मतलब कि अच्छी खासी प्रैक्टिस करके इतनी काबिलियत हो गई होगी कि वो उसको कंप्लीट कर सकता है आराम से। चलिए आगे बढ़ें, उससे पहले मैं एक जरूरी सूचना ये दे दूं कि आज एक से एक बैच की शुरुआत हुई है 10 अक्टूबर से, आज ही के दिन से शाम में 6 बजे इस बैच की शुरुआत हुई है, ठीक है। और इसमें तीन अलग अलग हिस्से में इस बैच को बांटा गया है। पहला बैच जो है वो सिल्वर बैच है, P2I का है, यानी प्रीलिम्स टू इंटरव्यू। इसमें हिंदी, इंग्लिश और इंग्लिश तीनों ही भाषाओं में आज से ही शुरू हुआ है। इसमें सिल्वर अगर लेंगे 18 मंथ की वैलिडिटी के लिए तो आपको सिल्वर वाला लेना होगा। गोल्ड लेंगे तो फिर ये 30 मंथ की वैलिडिटी के साथ है, और प्लैटिनम लेंगे तो 42 मंथ की वैलिडिटी के साथ।
ठीक है, इसमें से किसी में भी कोर्स में आपको एडमिशन लेना है, ये शुरुआत हो जाता है तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए से। सिल्वर वाला जो है वो तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे है, और जैसे जैसे वैलिडिटी और अच्छा ये एक ही नहीं है, सिर्फ वैलिडिटी की बात नहीं है, इसमें अलग अलग टीचर्स भी पढ़ाते हैं, तो उसको डिजाइन ही इस तरह से किया गया है। तो इसमें से किसी में भी आपको एडमिशन लेना होगा तो आपको एक कोड का इस्तेमाल ज़रूर करना होगा, और वो कोड किसी भी फैकल्टी का हो सकता है, तो अमृत लाइव कोड भी हो सकता है। ठीक है, अमृत लाइव कोड आप जब डालेंगे तो फिर ये तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे से सिल्वर शुरू होगा, फिर इसके अलग अलग रेट है। मेरे अनुमान में ये छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे है और ये उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे है। तो आप इसमें से कोई भी एडमिशन ले सकते हैं। आज से बैच शुरू है, लेकिन अभी एडमिशन्स हो रहे हैं इसमें। ठीक है, चलिए इसके बारे में बहुत सारे लोगों ने मुझे आ, कल मैसेज से जो पूछा था, मैं एक बात बता दूं उसमें कि इसमें तीनों साल के लिए एमआरपी की सुविधा है, मतलब मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम, मुख्य परीक्षा आवासीय कार्यक्रम। जो लोग पीटी पास कर जाएंगे उनको मेंस के लिए यहाँ बुलाया जाएगा, यहीं रखा जाएगा studyiq प्रीमाइस में, और उनकी तैयारी फैकल्टीज और मेंटोर मिलकर कराएंगे। और ये तीनों ही पैकेज के लिए, सिल्वर में भी है, गोल्ड में भी है और प्लेटिनम में भी है, यानी 18 महीने वाले में भी, 30 महीने वाले में भी, 42 महीने वाले में भी। इसके अलावा सारी फैसिलिटीज जैसे पीटी का टेस्ट सीरीज, एनसीईआरटी का कोर्स इसमें फ्री है एक, मेंस का टेस्ट सीरीज, ये तीनों साल के लिए वैलिड है। अब है कि तीनों स्तर के छात्रों पर या विद्यार्थियों पर समान रूप से लागू होने वाली क्या बातें हैं। ठीक है, इसको विद्यार्थियों कर लीजिए। पहली बात, UPSC की परीक्षा उसके तीनों स्तर और वह किस लेवल का एग्जाम है इससे जानना जरूरी है। UPSC के सिलेबस पर बिंदुवार बिंदुवार पकड़ बनाना जरूरी है, जिससे आपको पता होगा कि आपको क्या पढ़ना है। पिछले वर्षों के पेपर और सिलेबस को एक साथ एनालिसिस करना भी जरूरी है और देखना होगा कि किस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, साथ ही उन प्रश्नों का स्तर क्या रहा है। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग पीवाईक्यू को देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि लेवल ऑफ क्वेश्चंस क्या हैं। अगर आप ट्वेल्थ से ही इस तैयारी पर विचार कर रहे हैं या कर सकते हैं तो उससे पहले इस स्तर की समझ विकसित करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। अगर मुश्किल है तो क्या करें, अभी से आप बस ये कीजिए कि एनसीईआरटी पर अच्छी पकड़ बनाकर चलिए, एनसीईआरटी पर अच्छी पकड़ बनाकर चलिएगा, साथ में थोड़ा करंट अफेयर्स पर अवेयर रहिएगा। जैसे मान लीजिए अभी इजराइल और हमास के बीच संघर्ष हो रहा है, अब आपके मन में क्या ये जागरूकता आ रही है कि इजराइल और हमास के बीच ये संघर्ष क्या है? जैसे एक आप नाम सुन रहे हैं गाजा पट्टी बार बार, तो भाई ये गाजा पट्टी क्या है, ठीक है।
अभी आपके लिए इतना जानना काफी है कि गाजा पट्टी है क्या। नक्शा जैसे मैप इन न्यूज देख रहे हैं, उसमें हम जब डिस्कस करते हैं तो आपने देख लिया कि भाई ये गाजा पट्टी है, ये इजराइल है, भूमध्य सागर से सटा हुआ है। इस पर क्वेश्चन पूछा गया था, लेवेंट किसे कहते हैं, भूमध्य सागर के पूर्वी वाले तट के पास के जो कंट्रीज हैं उसको लेवेंट कहते हैं। और इससे सटा हुआ सीरिया है। लेबनान के हिजबुल्लाह की बात अगर आ रही है तो वो लेबनान का और जॉर्डन का पोजीशन क्या है। ये सारी जो चीजें हैं ये सिर्फ आपके अवेयरनेस का पार्ट है, इसमें पढ़ाई नहीं करनी है। ये आपने देखा, आपको ध्यान पर आएगा, धीरे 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 देख देख के समझ में आएगा कि भाई इसमें और क्या है। ठीक है, ईरान का कनेक्शन क्या है इजराइल वाले इशू से, ईरान किसको सपोर्ट कर रहा है, ईरान हम आ, जो सपोर्ट कर रहा है गाजा को, तो क्यों कर रहा है। ठीक है, ये सारी चीजें आपके अवेयरनेस से आती हैं। यदि आप तैयारी का निर्णय लेते हैं तो आपको इस एग्जाम से जुड़ी हर चीज से अवेयर रहना शुरू करना होगा, जैसे कि करंट अफेयर्स, जैसे कि सिलेबस, जैसे कि पीवाईक्यूज। आप अपनी तैयारी एनसीईआरटी से शुरू कीजिए और इस एग्जाम से जुड़ी जो जो भी एनसीईआरटी है, लेकिन इस समय कोचिंग के विकल्प को बिल्कुल नहीं चुनना है आपको। अगर आप स्कूल में हैं, आप तैयारी कर रहे हैं, आपको किसी भी कोचिंग में जाने की जरूरत नहीं है। आप चुपचाप क्या कीजिए, एनसीईआरटी पढ़िए, बेसिक एनसीईआरटी, थोड़ा सा करंट अफेयर से अवेयर रहिए और आंसर लिखने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन के डिमांड को पकड़ना शुरू कीजिए और उसके अकॉर्डिंग आंसर लिखना शुरू कीजिए। आपको अभी कोई कोचिंग की आवश्यकता नहीं है। ठीक, छोटा छोटा टारगेट बनाइए, छोटे छोटे टारगेट को लेकर चलिए और किसी का मार्गदर्शन अगर मिल सके, आपके सीनियर हों जो UPSC से <clears throat> की तैयारी किए हुए हों, अगर एक दो चरण पास किए हुए हों, तो उनके सहयोग से, उनके मार्गदर्शन में आप आगे बढ़िए। छोटे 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 टारगेट्स बनाइए अपने। जैसे आपने बना लिया कि भाई एनसीईआरटी में मैंने ज्योग्राफी का एक टारगेट बना लिया है कि इतने दिन में मैं ज्योग्राफी को कवर कर लूंगा। करंट अफेयर्स में डेली बेसिस पर आप मानकर चलिए कि हाँ, एक आदत है, हैबिट है मुझे कि 45-50 मिनट में करंट अफेयर्स देखता हूँ। ठीक है, अगर वो भी नहीं देख रहे हैं, आजकल इतने अच्छे अच्छे प्रोग्राम हैं, जैसे studyiq ias Hindi पर अतुल सर पढ़ाते हैं चार बजे से द हिंदू का पूरा समरी, उसको देख लीजिए, करंट अफेयर्स आपका पूरा हो जाएगा। या सुबह सुबह नौ बजे मनीष सर इस समय इंडियन एक्सप्रेस का पूरा करा रहे हैं एनालिसिस, उसको देख लीजिए। ठीक है, यदि आप स्कूल के दौरान ही तैयारी शुरू करते हैं तो आपके लिए यह सफर लंबा हो जाएगा, क्योंकि एग्जाम देने के लिए कम से कम आयु कितनी होनी चाहिए, इक्कीस होनी चाहिए। ठीक है, <coughs> देखिए एक खेतराम जी ने लिखा है कि लोग तैयारी करने से पहले इसका सिलेबस तो देखते ही नहीं है, और हाल के समय में लोग रील देखकर मोटिवेट हो जाते हैं और कुछ साल के बाद तैयारी करके छोड़ देते हैं। ये बात बिल्कुल सही है। इसलिए सही है कि आपका मोटिवेशन मोटिवेशन तो देखिए कहीं से भी आपको मिल सकता है, लेकिन मैंने एक ही एग्जाम्पल दिया आपको कि आप अगर समुद्र के किनारे खड़े हैं, किसी बीच पर खड़े हैं और वहां सैकड़ों की तादाद में लोग खड़े हैं, तो निश्चित तौर पर अब अगर वहां से देखेंगे और पानी में अगर इतना पैर डूबा भी हुआ है, लोग खेल भी रहे हैं, इसमें अंदाजा नहीं लगेगा कि कौन तैराक है, ठीक है। तो वहां तो सारे लोग कंफर्टेबल वे में रह सकते हैं, लेकिन जब आप अंदर जाइएगा वहां कितने लोग सस्टेन कर पाएंगे, सरवाइव कर पाएंगे, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। अब अंदर जाएंगे, डूबने लगे तो डूब जाएंगे क्योंकि तैराकी नहीं आती। तो ये असेसमेंट कि हम कितना अंदर जा सकते हैं, ये असेसमेंट कि हमें अंदर इस तैयारी में जाना भी है कि नहीं, ये सब कुछ उसी बीच वाले हिस्से पर खड़े होकर ही होगा, ठीक है। तो ये अंदाजा लगाना आपका जरूरी है। कृष्णा ठाकुर सर, मैं अभी 18 साल का हुआ हूँ और सेकेंड ईयर में हूँ। सर जी मैं करंट अफेयर्स भी पढ़ता हूँ और एनसीईआरटी की बुक्स भी पढ़ता हूँ। मैं पिछले 2 साल से पढ़ रहा हूँ करंट अफेयर्स। एकदम ठीक स्ट्रेटजी है आपकी और बहुत शानदार तरीके से आप आगे बढ़ जाएंगे इसमें, ठीक है। पॉलिटी की क्लास 83 नहीं है, मैं चेक कर लेता हूँ क्लास 83 क्यों नहीं है। न्यू P2I batch में बुक्स अवेलेबल हैं या नहीं? नहीं, इस वाले में बुक्स अवेलेबल नहीं है, इसको भी आप ध्यान रखिए। बुक्स के लिए आपको अलग से लेना पड़ेगा बुक्स, ठीक है, अलग कॉस्टिंग है, क्योंकि इसकी कॉस्टिंग बहुत कम कर दी गई है, 23,999 ही कर दी गई है सिल्वर वाले की, और गोल्ड जो 30 मंथ वाला है वो 26,999 है, और प्लेटिनम जो 42 मंथ वाला है वो 29,999 है। तो इसमें बुक्स छोड़कर है ये, ठीक है, तीनों, ठीक है। सर मैं UPSC की तैयारी करना चाहती हूँ और मैं बीए सेकेंड ईयर में हूँ, मैं कॉलेज के साथ साथ UPSC की तैयारी कैसे करूँ? बस अब आ रहे हैं इस पर। कॉलेज के साथ इस एग्जाम की तैयारी करना एक सही विकल्प हो सकता है, क्योंकि सोचने और समझने की क्षमता में आपके इस समय तक परिपक्वता आने लगती है, मैच्योरिटी आने लगती है। तो आप अब तैयारी कॉलेज के समय में बहुत आराम से कर सकते हैं। आप कॉलेज में भी उन्हीं विषयों का चयन कर सकते हैं जो UPSC के सिलेबस से मिलता जुलता हो, ताकि एक कोई सब्जेक्ट आपका ऐसे भी कवर हो जाए। जैसे मान लीजिए आपने अपने कॉलेज के समय में स्ट्रेटजिकली हिस्ट्री लिया है या स्ट्रेटजिकली ज्योग्राफी लिया है, और आपको पता है कि आपने यहीं से प्लान किया है कि मैं ज्योग्राफी ऑप्शनल भी रखूंगी या रखूंगा, और जीएस वाले पोर्शन पर भी आपका एक सब्जेक्ट ये तैयार हो जाएगा। तो आप ऐसी स्ट्रेटजी बना सकते हैं कॉलेज टाइम में ही, और कॉलेज टाइम में आप इतने मैच्योर हो जाते हैं, इतने <clears throat> ज़्यादा परिपक्व हो जाते हैं कि कॉलेज के समय में आप बहुत आराम से तैयारी की शुरुआत कर सकते हैं। ऐसे विषयों और टॉपिक को गहनता से अध्ययन करें जो कि दोनों परीक्षा के सिलेबस में है। ठीक है, पीटी और मेंस। कॉलेज के दौरान या कॉलेज के बाद क्या है, अपने एकेडमिक कार्यक्रम और UPSC के बीच तालमेल बैठाना कॉलेज के दौरान बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि आपकी कोई भी चीज़ इसमें छूटे नहीं। कई लोग क्या करते हैं, एकेडमिक को किनारे कर देते हैं UPSC की तैयारी में, वो साल बर्बाद कर देते हैं एकेडमिक वाला। अब मान लीजिए आप ग्रेजुएशन सेकेंड ईयर में हैं और आपने सेकेंड ईयर पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, ठीक है, जबकि आपको पता है कि आपको हर हाल में ग्रेजुएट तो होना ही है UPSC के एग्जाम देने के लिए, क्वालिफिकेशन जो चाहिए वो ग्रेजुएट चाहिए। अब आपने उसकी तैयारी नहीं की कायदे से, उसको किनारे छोड़ दिया, आप ग्रेजुएशन में ही फेल हो गए, UPSC का एग्जाम तो आप ऐसे भी नहीं दे पाएंगे। दूसरी बात, आपने एकेडमिक पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया और आपने बहुत पुअर परफॉर्मेंस किया, हो सकता है आपको आगे आने वाले समय में UPSC में सिलेक्शन ना हो, तो ये एकेडमिक वाला ही आपके काम आने वाला है। तो कोई भी ऐसी का, ऐसा काम मत कीजिए जिससे आपको नुकसान हो जाए। एकेडमिक, जब आप कॉलेज में हैं तो एकेडमिक और UPSC की तैयारी के बीच एक बैलेंस बनाना होगा, तो दोनों के लिए आपको थोड़ा टाइम अपना शेड्यूल करना पड़ेगा कि भाई इतना समय मैं UPSC के एग्जाम पर दूंगा या दूंगी, और बाकी समय मैं अपने कॉलेज के काम को करूंगा या करूंगी। ठीक है, सिलेबस को चरणबद्ध तरीके से खत्म करने के लिए व्यवस्थित स्टडी प्लान की आपको जरूरत है कॉलेज के समय में, वो फिर UPSC का सिलेबस हो या फिर आपके एकेडमिक का सिलेबस हो। अगर आप एकेडमिक के अंतिम वर्ष या उसके बाद कोचिंग या टेस्ट सीरीज की मदद ले सकते हैं तो ये आपकी तैयारी को मजबूत करने में काफी ज्यादा मदद करेगा। ठीक है, और आपकी तैयारी का जो लेवल है वो भी पता करने में काफी ज्यादा मदद करेगा। मतलब ये है कि अगर आप स्कूल में हैं, नाइन्थ टेंथ टाइप से हैं, तो आपको अभी सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत है और साथ में करंट अफेयर्स पढ़ने की जरूरत है, वो भी उतनी गहराई में नहीं, हल्के फुल्के तौर पर सिर्फ आदत बनाने के लिए। और साथ में थोड़ा सा आंसर राइटिंग को पकड़ने की जरूरत है, वो भी बहुत बहुत गहरे स्तर पर नहीं, लेकिन आदत इन सब चीज़ों की होनी चाहिए। दूसरी बात, अगर आप कॉलेज में हैं तो कॉलेज के अपने एकेडमिक की पढ़ाई और UPSC की तैयारी के बीच एक बैलेंस बनाइए और बैलेंस बनाकर आगे बढ़िए। सिलेबस की समझ के साथ दोनों ही स्तर पर आपको सिलेबस को टारगेट करना पड़ेगा कि आप अपने एकेडमिक के सिलेबस को भी टारगेट करते हुए चल रहे हैं और UPSC के भी सिलेबस को टारगेट करते हुए चल रहे हैं। अगर संयोग से सब्जेक्ट ऐसा ही है जो दो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करता है तो ये और अच्छी बात हो जाएगी। ठीक है, अगर आप एकेडमिक के अंतिम वर्ष में या फिर एकेडमिक ना कह के इसको ग्रेजुएशन ही कह लीजिए सीधे, ग्रेजुएशन के अंतिम वर्ष में या फिर ग्रेजुएशन के सेकेंड ईयर में हैं तो आप बहुत आराम से उसके बाद प्लान कर सकते हैं, किसी कोचिंग की मदद ले सकते हैं और टेस्ट सीरीज वगैरह की मदद ले सकते हैं। आजकल तो कोचिंग में ही टेस्ट सीरीज सारे इंक्लूडेड है। ठीक है, तो इस कंडीशन में आपकी तैयारी को मजबूती भी मिलेगी और आप अपने तैयारी का लेवल भी जान पाइएगा। कई बार ऐसा होता है कि आप तैयारी करते जाते हैं लेकिन आपका अपना असेसमेंट नहीं होता कि आपकी तैयारी कहाँ तक पहुंची। जॉब के साथ और जॉब के बाद, ये तीसरा कंडीशन है। अगर जॉब के साथ और जॉब के बाद की बात करें तो आपके पास समय उतना नहीं होता जितना सामान्य विद्यार्थी के पास है। इस पर हमने एक अलग से भी सेशन किया था, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं। तो सबसे ज्यादा अच्छा विकल्प जॉब के साथ सिर्फ एक है ऑनलाइन कोचिंग या फिर ऑनलाइन स्टडी, क्योंकि आप जॉब में हैं तो ऑब्वियसली कहीं जाकर पढ़ना आपके लिए मुश्किल है। तो क्विक और शॉर्ट नोट्स के साथ अपने स्टडी मटेरियल को सीमित करें। ठीक है, इसमें आपके पास क्योंकि समय नहीं है तो अनावश्यक अपना समय गंवाना भी नहीं है। सीधे सीधे आप किसी ऑनलाइन कोचिंग संस्थान से जुड़िए, ऑनलाइन स्टडी प्लान से जुड़िए और एक्सपर्ट्स के साथ अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। जो पहले से ही तैयार सामग्री है उसका उपभोग कीजिए, उसको यूटिलाइज कीजिए, न कि अपने समय का, ऑलरेडी समय कम है ना, तो समय को व्यर्थ मत कीजिए। बड़े टारगेट के स्थान पर छोटे टारगेट को तैयारी में आपको प्राथमिकता देनी चाहिए, क्योंकि समय आपके पास कम है। आप बड़े टारगेट लेकर बैठ जाएंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, डिमोटिवेट हो जाएंगे। जब हम बड़ा टारगेट तय करते हैं और उसको पूरा नहीं कर पाते तो उसका सबसे बड़ा खतरा क्या है, आप डिमोटिवेट होते हैं। जैसे आप टेस्ट सीरीज देने गए, 100 क्वेश्चन पूछा गया था हिस्ट्री का, आपने मन बनाया हुआ था किसी भी हाल में 60 तो करेक्ट होगा ही होगा, और करेक्ट हुआ 27।
ठीक है, टारगेट बहुत बड़ा था UPSC के लेवल के एग्जाम में 60% का आपने सोचा था हिस्ट्री के पेपर में 60% तो आप करके आएंगे, आपने किया 27%। अब दिक्कत इस रिजल्ट से UPSC का आपका रिजल्ट नहीं निकलने वाला, लेकिन इस टेस्ट सीरीज की वजह से बस एक ही दिक्कत होगी, आप डिमोटिवेट होके अगली बार से टेस्ट सीरीज में बैठेंगे नहीं, वो नहीं करना है। तो टारगेट्स छोटे होने चाहिए और इम्प्रूविंग होने चाहिए ताकि मोटिवेशन हो। जब भी आप देखेंगे, जब आप इम्प्रूवमेंट करते हैं ना, जैसे 27% आपने ले आया, आप ले आए 27%, ठीक है, अगले में आपने 32 कर दिया उसको, फिर अगले में आपने 35 कर दिया। आप जैसे जैसे अलग-अलग टेस्ट सीरीज में आगे बढ़ते रहेंगे, आपका मोटिवेशन भी आगे बढ़ते रहेगा। तो मोटिवेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शन रखता है इससे, ठीक है। तो ये हो गया जॉब वाली बात। इन तीनों ही स्तर के लिए बात करें तो रिवीजन बहुत जरूरी है तीनों ही स्तर पर। लेखन अभ्यास यानी राइटिंग, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस बहुत ज्यादा जरूरी है, किसी भी लेवल पर आप तैयारी कर रहे हो। मॉक टेस्ट हमेशा ही सबके लिए जरूरी है और ये नियमित तौर पर इसका अभ्यास कीजिए। इसमें अगर एग्जेम्प्ट करेंगे, इसमें अगर बाहर निकालेंगे तो स्कूल वाले जो लोग हैं वो बाहर बच सकते हैं। ग्लास नहीं बाबू, ग्लास नहीं था, मिला ही नहीं ग्लास। अच्छा ग्लास दे देते तो अच्छा रहता। सर करंट अफेयर्स कैसे पढ़ें और मैं मेन सब्जेक्ट से कोरिलेट कैसे करें, इस पर बात करेंगे किसी और वीडियो में, ये बड़ा लंबा टॉपिक है। यही तो प्रॉब्लम है सर कि कैसे बैलेंस बनाएं, हमसे तो बन ही नहीं पाता ग्रेजुएशन और कंपटीशन के बीच, प्रॉपर टाइम नहीं दे पाते, कोई ना कोई प्रॉब्लम हो जाती है। इसका बैलेंस बनाने के लिए ही तो आप हैं, जीवन में इन सारी समस्याओं को हल करने के लिए ही तो इंसान है। मेरी एज नहीं भाई, एज आपने लिखा है as, E D G E, A G E कर लीजिए उसको। 20 साल 6 महीने हो जाएगी जनवरी में, तो क्या मेरा फॉर्म अप्लाई हो जाएगा क्या? प्लीज सर बताओ।
हो जाएगा जनवरी में ना, एक अगस्त के हिसाब से देखना होगा। इस पर एक मैंने वीडियो भी बनाया था, आप चाहें तो उसको देख लीजिए, कैलकुलेशन कैसे करते हैं। ऑनर्स की स्टूडेंट हूँ, ऑप्शनल मैथ्स लेना चाहती हूँ। लीजिए, बिल्कुल लीजिए। ये तैयारी ऐसी है, इसमें एक कहावत है, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, छोटे छोटे टारगेट बनाए। बिल्कुल सही बात है, बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है। और जो लोग चाहते हैं पूरा घड़ा एक साथ भर जाए और अगर नहीं भरता तो डिमोटिवेट हो जाते हैं। भाई इतनी बड़ी तैयारी में बूंद बूंद से ही घड़ा घड़ा भरेगा। और आपको हमेशा ध्यान रखना है, ये लंबी तैयारी है, आपके भीतर धैर्य चाहिए, मोटिवेशन चाहिए, अधीर होकर आप इस तैयारी को नहीं कर सकते, ठीक है। और सबसे बड़ा जो मूल मंत्र है वो क्या है? कंसिस्टेंसी, नियमितता। जीवन में आप देखेंगे ऐसे ऐसे दिग्गजों से मिलेंगे जो इतने काबिल थे जितने काबिल आप नहीं हो सकते, जितना तेज दिमाग आपका नहीं है। हर इंसान के स्कूल में, हर सामान्य विद्यार्थी के स्कूल में उसको पता है, वो ऐसे लोगों को जानता है जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोग थे और उनके पास गजब तेजी थी, उनमें सोचने समझने की क्षमता थी। जो लोग काम दो दिन में करते हैं वो आधे दिन में कर सकते हैं। बस उनके साथ एक ही प्रॉब्लम थी, वो कंसिस्टेंट लोग नहीं हैं, नियमित नहीं रहते, और जब नियमित नहीं रहते इसलिए हार जाते हैं। इस परीक्षा में सबसे ज़्यादा ज़रूरत है नियमित रहने की। अगर आप कंसिस्टेंसी नहीं रखेंगे आप इस परीक्षा से निश्चित तौर पर बाहर हो जाएंगे, लिख लीजिए, गारंटीड है। एक सामान्य विद्यार्थी अगर कंसिस्टेंसी के साथ इसकी तैयारी करता है उसके जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं। एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी व्यक्ति अगर विदाउट कंसिस्टेंसी इस तैयारी को करता है उसका हारना तय है, चांसेस नहीं, तय है, ठीक है। समय का प्रबंधन, टाइम का मैनेजमेंट, ये कुछ हद तक नियमितता से भी जुड़ा हुआ है। आप कितने नियमित हैं इससे भी जुड़ा हुआ है कि समय का प्रबंधन आप कर पाएंगे। अक्सर जो लोग कंसिस्टेंट नहीं रहते वो टाइम का प्रबंधन भी नहीं कर पाते। टाइम मैनेजमेंट करने वाला ही व्यक्ति कंसिस्टेंट रहता है, यही बात असली है। कंसिस्टेंट कौन रहेगा? जो टाइम का प्रबंधन कर पा रहा हो। तो नियमित रहना, समय का प्रबंधन करते हुए नियमित रहना और समय समय पर अपनी तैयारी का मूल्यांकन करना, ये मूल मंत्र है। दृढ़ निश्चय भी जरूरी है, इसलिए जरूरी है क्योंकि आप अभी से मान के चलिए, अगर आप तैयारी करने वाले हैं, ये मान के ही चलिए कि इस तैयारी में कई बार आप डमाडोल होंगे, आपका मन टूटेगा, आपको डर लगेगा, आपको लगेगा आपके बूते के बाहर है, आपसे नहीं हो पाएगा, ठीक है, ये अप डाउन लगा रहेगा।
इस समय आप कितने दृढ़ निश्चयी हैं, यही चीज तय करेगी कि आपको तैयारी में वापस लेकर आ रही है या फिर नहीं आ रही। इतनी बड़ी तैयारी में आपको अनुशासित रहना ही होगा, ठीक है, आत्मविश्वास को बनाए रखना होगा, ठीक है। तो अगर आप UPSC की तैयारी को शुरू कर रहे हैं तो कुछ बेसिक फॉर्मूलाज को जानना आपके लिए जरूरी है। वो बेसिक फॉर्मूला क्या है? वो बेसिक फॉर्मूला है कंसिस्टेंसी। लिख लीजिए, कंसिस्टेंसी में ही टाइम का मैनेजमेंट। अगर आप ये दो तीन चीजें कर लेते हैं कि सिलेबस से अवेयरनेस हो आपके पास, पीवाईक्यूज आप देखते हो, अपनी तैयारी का मूल्यांकन आप कर पा रहे हो, तो इन तीनों स्तरों पर, स्कूल के लेवल पर हो या जॉब के साथ हो या फिर अपने एकेडमी के दौरान हो, आप इस तैयारी को मैनेज कर सकते हैं और बहुत आराम से कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कंसिस्टेंसी सबसे ऊपर है, समय का प्रबंधन सबसे ऊपर है, रिवीजन, लेखन अभ्यास, मॉक टेस्ट, ये सब कीवर्ड्स नोट कीजिए और इन्हीं के बूते अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। तैयारी करके करने से पहले आपको इसका कारण आपको पता होना चाहिए कि मेरे इस सर्विस में जाकर सुधार आ सकता है समाज और देश में, मतलब आपका कारण क्या है तैयारी करने का। ये बात भी बिल्कुल सही है कि आपके पास पॉइंट ऑफ मोटिवेशन क्या है। कई बार आपको नैया पार लगाने के लिए किसी ना किसी प्रेरणा स्रोत की जरूरत होती है। आपकी, आपका प्रेरणा स्रोत कितना मजबूत है इस बात पर डिपेंड करता है कि आप उस रेस को जीतेंगे या फिर नहीं जीतेंगे, ठीक है। तो ये बात सही है कि पॉइंट ऑफ मोटिवेशन आपके पास होना चाहिए। अब ये पॉइंट ऑफ मोटिवेशन किसी का भी कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी का हो सकता है किसी की आर्थिक स्थिति बहुत खराब हो, वो अपने परिवार को रोज देखता हो उस खराब आर्थिक स्थिति से, और उसने तय किया है कि भाई वो एक दिन अपने पूरे परिवार को इस जरिए से आईएएस बनकर इससे बाहर निकाल देगा। किसी के सामने हो सकता है कि उसको शौक हो, जैसे पुलिस की सर्विस है तो उसको शौक भी हो सकता है, वही पॉइंट ऑफ मोटिवेशन है। कुछ लोगों के लिए समाज और देश की सेवा करना हो सकता है मकसद, ठीक है। कुछ लोग पावर को यूटिल वो करना चाहते हैं, कंज्यूम करना चाहते हैं, उसका सुख लेना चाहते हैं। अलग-अलग लोगों का पॉइंट ऑफ मोटिवेशन अलग-अलग हो सकता है। कुछ लोग अपने पेरेंट्स के सपने को पूरा करना चाहते हैं, कुछ लोगों का अपना सपना है। तो सबके लिए ये अलग-अलग है, लेकिन वो पॉइंट ऑफ मोटिवेशन आपको आपकी लड़ाई पार करने में बहुत ज्यादा मददगार साबित होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
ठीक है, तो चलिए आज के इस सेशन में इतना ही रखते हैं। ये आस्क मी एनीथिंग वाला सेशन किसी और दिन करेंगे और उसमें आप लोग सारे लोग अपना सवाल पूछिएगा, फिर उस पर बातचीत।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें studyiq ias Hindi.